Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel. Myself Umar Tazkeer. Guys Facebook ad series के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं about history change options. Guys जब कभी भी हम लोग हमारे एड्स अकाउंट के ऊपर काम करते हैं गाइस, ऐसे सिचुएशंस हो सकती हैं कि हमें हमारे एड्स अकाउंट का जो एक्सेस है वो डिफरेंट डिफरेंट लोगों को देना पड़े। और एजेंसी सेटिंग्स में ये बहुत ही कॉमन सी चीज़ है, या जब आप टीम सेटिंग्स में काम करते हैं बहुत ही कॉमन सी चीज़ है जहां पर आपको अपने एड अकाउंट का जो एक्सेस है वो डिफरेंट डिफरेंट लोगों को देना पड़ता है। अब गाइस बहुत सारे लोगों के पास जब एक्सेस होता है तो बहुत सारे लोग आपके एड अकाउंट के अंदर चेंजेस भी कर सकते हैं या करते हैं। बट गाइस कई बार ऐसा होता है कि हम ये समझना चाहते हैं कि ये पर्टिकुलर चेंज किसने किया। हो सकता है कोई टीम से, आपकी ही टीम से कोई बंदा हो जिसने आपके Facebook ads अकाउंट के अंदर चेंजेस कर दिया, वो चेंजेस ने किसी तरीके से निगेटिव इंपैक्ट डाल दिया आपके एड्स अकाउंट के अंदर और अब आपको पता ही नहीं चल रहा है कि वो चेंजेस किसने किए। फाइन, तो गाइस इन सारी चीज़ों को जो है वो समझने के लिए या ऐसे सिचुएशंस ना क्रिएट हो इनसे बचने के लिए गाइस Facebook ने हमें एक चेंज हिस्ट्री का ऑप्शन दे रखा है, बिल्कुल ही वैसा ऑप्शन जैसे हमारा Google Ads के अंदर होता है। तो गाइस जिनके पास भी आपके Facebook ads अकाउंट का एक्सेस है, अगर वो कुछ भी चेंजेस करते हैं, कोई भी चेंज करते हैं, तो वो आपको पता चल जाएगा कि मेरे इस पर्टिकुलर कैंपेन के अंदर किस पर्टिकुलर बंदे ने कौन सा जो चेंज है वो किया और कितने बजे जो चेंज है वो किया हुआ है। तो गाइस किस तरीके से हम इसको देख सकते हैं इसको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। गाइस बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है और स्पेशली हम लोग जब एजेंसी में काम करते हैं, टीम सेटिंग्स में काम करते हैं, तो हमारे लिए तो ये काफ़ी ही यूजफुल फीचर है और बहुत ही ज़्यादा यूज़ करते हैं हम लोग। तो गाइस मैं यहाँ से सिंपली आ जाता हूँ अपने Facebook के एक एड्स अकाउंट के ऊपर एंड सपोज मुझे इस पर्टिकुलर कैंपेन के जो चेंजेस हैं वो मुझे देखने हैं, तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट करूंगा। एंड तो गाइस हम यहाँ पर राइट साइड में आ जाते हैं। राइट साइड में आप देखो यहाँ पर आपको एक क्लॉक टाइप का आइकॉन दिख रहा होगा छोटा सा, this is actually see history. तो आपको ये अपना कैंपेन सेलेक्ट करना है, जो भी आप कैंपेन की जो हिस्ट्री है वो देखना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर लें आप, then you just go to see history और उसके बाद आप यहाँ पर क्लिक करें। नाउ यू कैन सी कि इस पर्टिकुलर कैंपेन के अंदर जो डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ हुई वो ये देखो आप सारी डिफरेंट एक्टिविटीज़ हैं। द एक्टिविटी डिटेल्स क्या है, जैसे from pending review to active, ये एक चेंज हुआ है, ठीक है, but it's done by the Facebook. भाई रिव्यू से जो हमारे कैंपेन लाइव होते हैं तो Facebook करता है ना, तो दैट इज वाई यहाँ पर जो है Facebook मेंशन है। बट अदर अगर आप देखो यहाँ पर तो यू विल सी कि जो दूसरा जो यूजर्स हैं उनकी आपको इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दिख रही होगी, जो भी चेंजेस किए होंगे, जैसे एड स्टेटस अपडेटेड है from active to pending review, ठीक है, यहाँ पर है। और उसके बाद एड अपडेटेड में एड चेंज अगर आप देखो यहाँ पर, ठीक है, तो this is the ad that has been changed. और जो डेट एंड टाइम है वो ये है कि इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के ऊपर इस डेट पे जो एड है वो चेंज किया गया। एंड उसके बाद गाइस अगर हम नीचे आ जाएं यहाँ पर तो आप देख सकते हो बहुत सारे जो हमारी डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटीज़ हैं और एक्टिविटी की थोड़ी सी डिटेल, मतलब उसका डिस्क्रिप्शन टाइप का, क्या चेंज किया गया, किसने चेंज किया और किस टाइम पे। तो गाइस ये हमें कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दे देता है कि हमारे एड्स अकाउंट में एक्चुअली चेंजेस कर कौन रहा है। बाकी यहाँ पर हमारे पास कुछ फिल्टर्स हैं जैसे एक्टिविटी टाइप्स के बेसिस पर, कि अगर आपको लगता है कैंपेन बेस्ड चेंजेस कौन से हैं, budget, bid, audience, ad set, किस लेवल पर आप चेंजेस देखना चाहते हैं, you can go ahead and see those changes. And किसके थ्रू अगर आप चेंजेस देखना चाहते हैं वो भी आप देख सकते हैं। कई बार गाइस ऐसा होता है कि रूल्स जो है वो चेंजेस कर देते हैं हमारे एड अकाउंट के अंदर या कैंपेन्स के अंदर, मतलब कोई यूजर मैनुअली चेंजेस नहीं कर रहा है, रूल्स के थ्रू भी चेंजेस हो रहे हैं, तो you can go ahead and rules and settings के ऊपर सेलेक्ट करके आप देख सकते हैं कि अगर किसी रूल ने कोई चेंज किया हुआ है तो वो भी आपको ऑप्शन यहाँ पर दिखेगा। तो काफ़ी यूजफुल ऑप्शन है, स्पेशली तब के लिए जब आप टीम सेटिंग्स में काम करते हैं। बड़ा ही क्विक सा छोटा सा वीडियो था, बट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियो होते हैं। हो सकता है मैं इसको किसी एक वीडियो के अंदर ही आपको एक्सप्लेन कर देता, बट मुझे लगा ज़रूरत है कि इस टाइप के फीचर्स को आपको सेपरेटली एक वीडियो देकर समझाया जा सके। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ज़्यादा लोगों तक पहुँचाए। Google ads, Facebook ads, SEO, बहुत सारी प्लेलिस्ट इस चैनल के ऊपर अवेलेबल है, एज वेल एज बहुत सारी प्लेलिस्ट को हम लोग आगे आने वाले टाइम में प्लान कर रहे हैं। सो गाइस ये चैनल आपके लिए Digital Marketing का वन स्टॉप सॉल्यूशन है। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.